रिवीजन 18 को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? A person borrowed some money on simple interest after three years he return four third. तीन साल के बाद कितना रिटर्न किया? तीन की चीज़ थी, एक चार रिटर्न किया है ना, कितना? तीन की चीज़ चार रिटर्न किया, एक इंटरेस्ट लगाया, कितने? एक यूनिट का इंटरेस्ट लगाया तीन ईयर्स पे। तो पूछ रहा है कि what is the rate of interest. एक, एक का इंटरेस्ट है ना, तो एक साल का इंटरेस्ट क्या हो गया? One by three. One by three किस पे हो गया? थ्री पे, गुणे सौ हो गया, one by nine, eleven point one one percent. Eleven point one one क्या आएगा? नौ एक नौ ये नहीं होगा ना, दोनों अठारह, नौ एक नौ ये हो जाएगा। Eleven plus one by nine को क्या लिख सकते हो? दशमलव लगाओगे तो जीरो हो जाएगा ना, तो दस बाई नौ हो जाएगा, पॉइंट वन वन चला जाएगा। पाँच हज़ार की बिजली बिल के लिए तीस परसेंट और छब्बीस परसेंट और पाँच परसेंट, अच्छा एक बार तीस परसेंट की छूट दी जा रही है और एक बार छब्बीस और पाँच परसेंट की छूट दी जा रही है, तो उसके बीच का अंतर बताओ। तो एक बार इंडिविजुअल तीस दे रहे हो, एक बार क्या दे रहे हो? छब्बीस पाँच, छः पाँच ग्यारह, इकतीस हो गया ना। ऐसे करते हो ना छूट में माइनस छः माइनस पाँच माइन प्लस माइनस छब्बीस माइनस पाँच बटा सौ, यही करोगे ना छूट तो निगेटिव साइन के साथ आता है, डिस्काउंट है ना तो निगेटिव साइन के साथ आएगा। अब देखो ये भी निगेटिव साइन के साथ आएगा क्योंकि ये क्या है, डिस्काउंट रिप्रेजेंट कर रहा है। अब कह रहा है तो ये जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थर्टी वन हो जाएगा ना, और पाँच दूना दस, सौ, पाँच छः का तीस, तो वन थर्टी हो जाएगा। वन थर्टी पे दो जीरो दशमलव चला जाएगा तो ये हो जाएगा, ये प्लस में जाएगा, जब ये डिक्रीज करोगे तो थर्टी पॉइंट थ्री जीरो हो जाएगा ना विद निगेटिव साइन। अब देखो कितने का अंतर हो गया, पॉइंट थ्री जीरो का अंतर हो गया ना, पॉइंट थ्री जीरो इसको कितना होगा, तीन पाँच पंद्रह, डेढ़ सौ। एक तरीका ये था। एक तरीका क्या था, आप डायरेक्ट रखिए x plus y plus x y y hundred, ये होता है सक्सेसिव एक्स परसेंट और वाई परसेंट का। एक्स परसेंट और वाई परसेंट का सक्सेसिव क्या होता है, ये होता है। अब देखिए जब डिस्काउंट रहेगा तो ये निगेटिव निगेटिव चला जाएगा, फिर ये पॉजिटिव आ जाएगा, तो कुछ नहीं करना है, आप डायरेक्ट भी लग सकते थे छः पाँच ग्यारह इकतीस पॉजिटिव में माइनस एक, एक सौ डेढ़ सौ बटे सौ, ये ऐसे करके वन पॉइंट फाइव करके आप डिक्रीज़ कर सकते थे। एक सौ तीस आया था ना, और डिक्रीज़ करके कह देते कि भाई थर्टी का फाइनली आप बता देते कि थर्टी का डिस्काउंट है, चूँकि डिस्काउंट है तो हर जगह निगेटिव ही साइन आएगी, तो ये हो गया। ये आप फाइनल ऐसे लिख सकते थे। Next, if the side of a triangle are in the ratio of thirteen five twelve, ये एक ट्रिपलेट है, पाँच बारह और तेरह क्या है, एक ट्रिपलेट है, पाँच बारह तेरह के साथ ट्रिपलेट बनाता है, आठ पंद्रह और सत्रह के साथ बनाता है, आठ पंद्रह और सत्रह के साथ ट्रिपलेट वाला सेशन मैंने लिया है। तो पूछ रहा है क्या, कह रहे हैं तो उसके दो कोण न्यून कोण होंगे, ऑफकोर्स दो कोण न्यून कोण होंगे, एक एंगल 90 डिग्री का है तो बाकी दो एंगल तो सम ऑफ 90 डिग्री होगा ना, ये थीटा होगा, ये 90 माइनस थीटा होगा। तो चाहे थीटा हो चाहे 90 माइनस थीटा हो, दोनों ही एंगल्स क्या होंगे, 90 से तो कम ही होंगे ना, दोनों ही एंगल्स क्या होंगे, 90 से कम होंगे। तो ये पहला तो स्टेटमेंट सही है। किसी त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु को जोड़ने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल बड़े त्रिभुज का एक चौथाई होता है। एक कोई त्रिभुज है, इसकी भुजाओं के मध्य बिंदु को जो जोड़ रहा है तो ये जोड़ने वाले, जोड़ने से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल, अच्छा इसके मध्य बिंदु को जोड़ा, इसके मध्य बिंदु को जोड़ा, इसके मध्य बिंदु को जोड़ा, इससे जो त्रिभुज बना, जो तीनों मध्य बिंदुओं से बना है, ये बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल का एक चौथाई होता है, ये भी करेक्ट है। कैसे, देखो ये तीनों का जब मध्य बिंदु निकला होगा तो बीच वाला हटा दो, ऐसे बन गया होगा ना। अब एक ट्रायंगल ये हो गया, दूसरा ट्रायंगल ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया। तो एक इसका अगर एरिया बताना है तो पूरे पूरा त्रिभुज का एंगल कितना है, एक चौथाई तो है। चार भाग में ब्रेक किया गया है और सिमेट्रिकल डायग्राम है। द एरिया ऑफ कह रहा है कि एल सबसे बड़ी भुजा एल वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, हमेशा एल स्क्वायर से कम होता है। मान लो सबसे बड़ी भुजा पाँच बारह के साथ ट्रिपलेट बना रहा था तेरह का, सबसे बड़ी भुजा तेरह है, तेरह का स्क्वायर किया गया one sixty nine, one sixty nine by two, इसका क्षेत्रफल कितना हो गया, एक बटा दो आधार बारह है, ऊंचाई पाँच है, कितना हो गया छः पाँच तीस, थर्टी, दो चौका आठ, दो नौ, दो आठ सोलह, ऑफकोर्स कम है, सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है। और क्या कह रहा है इस, ये मैंने समकोण त्रिभुज ले लिया ताकि क्वेश्चन में भी समकोणी त्रिभुज की बात कह रहा था, मैंने ले भी लिया समकोण त्रिभुज ताकि आसानी से आपका वैल्यू निकल जाए आधार और ऊंचाई के रेशियो में। कह रहा टू ए और थ्री ए भुजा वाले समद्विबाहु, अच्छा समद्विबाहु त्रिभुज है तो इसकी दो भुजाएं सेम होंगी, एक टू ए है एक थ्री ए है, ये मान लो टू ए टू ए है एक थ्री ए है, ठीक है, दिया है ना। का क्षेत्रफल कितना होगा तो ये बताओ, समबाहु त्रि-, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, ये टू ए है ये टू ए है, तो ये जब समद्विबाहु त्रिभुज के सामने परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो तो इसको आधा आधा पार्ट में डिवाइड करती है। अगर ये थ्री ए तो थ्री ए बाई टू हो गया, तो एक त्रिभुज का, ये पूरे त्रिभुज का एरिया कितना हो गया एक बटा दो, आधार क्या हो गया थ्री ए और ऊंचाई कितना हो गया ये बताना है ना, ये आधा डिवाइड करेगी तो थ्री ए बाई टू हो जाएगा। यहाँ से तुम पाइथागोरस लगा के सॉल्व करोगे तो फोर ए स्क्वायर Four a square minus ये बनाए थे ना, टू ए था, ये टू ए था, और जब सामने इस परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो थ्री ए हो, थ्री ए बाई टू और थ्री ए बाई टू में ब्रेक हो जाएगा। तो ये इसका ये बता रहे हैं हम कैसे ये वैल्यू निकलेगी। तो four A square minus nine A square by four, sixteen में से नौ गया कितना हो गया, नौ सोलह में से नौ गया सात, seven A square by four. अब इसका अंडर रूट जाएगा ना, तो क्या वैल्यू हो जाएगी, A under root seven by two. अब देखो इसका एरिया निकालोगे तो एरिया क्या हो जाएगा, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, एक बटा दो आधार कितना है थ्री ए बाई टू और ऊंचाई कितना है A under root seven by two. तो वैल्यू क्या होगा, A square three under root seven by eight. ये अलग से आ रहा है। अब देखो क्या कह रहा है, ये तो three under root three A square by two कह रहा है, ये कैसे संभव है, यहाँ तो थ्री अंडर रूट सेवन आ रहा है, तो ये गलत हो गया ना, ठीक है, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। अगला, आधे दाम पर बेचा है, अंकित मूल्य से आधे दाम पर, दुकानदार ने अपना माल अंकित मूल्य से आधे दाम पर बेचा है। मान लो mark price, selling price, cost price, C S M, mark price दो था तो एक पे बेचा है, तो उसे सत्रह परसेंट की हानि हुई है, यानी एक जो है सत्रह परसेंट की फ्रैक्शनल वैल्यू क्या हो गई, सौ की चीज़ कितने में गई होगी, सत्रह तीन बीस और अस्सी, तिरासी में, सौ की चीज़ तिरासी में गई होगी ना, तो तिरासी की वैल्यू क्या है, एक है, तो किसकी वैल्यू बतानी है, लाभ प्रतिशतता कितनी होती यदि उसका माल अंकित मूल्य पर बेचा जाता। अगर तिरासी की वैल्यू एक है, अगर दो पे बेचा जाता तो क्या होता, तो ये तो है गुणेश, तिरासी की वैल्यू क्या है, ये है, तो दो की वैल्यू बता दो। अब एक सेकंड को देखो, कॉस्ट प्राइस तो सौ माने थे ना, तो सेलिंग प्राइस तिरासी हो गया, ठीक है, एक की वैल्यू अगर तिरासी है तो दो की वैल्यू बताओ, उल्टा हो गया ना, इसको ऐसे करेंगे, क्योंकि एक की वैल्यू हमको पता है तिरासी है तो दो की वैल्यू क्या हो गई, तो आठ दूना सोलह, तीन दूना छः, वन सिक्सटी नाइन, तो कितने का प्रॉफिट हो गया, sixty sorry sixty six percent का प्रॉफिट हो गया ना, ये तीन दूना छः हो गया, सिक्सटी सिक्स परसेंट का प्रॉफिट। सौ की चीज़ कितने में चली गई, सिक्सटी वन सिक्सटी सिक्स में चली गई। या फिर ऐसे कर सकते थे, मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस पे हम लोग करते हैं ना डिस्काउंट परसेंट हम लोग कॉस्ट प्राइस को दे देते हैं, और मार्क परसेंट पे जो प्रॉफिट होता है वो चाहे डिस्काउंट लॉस होता है वो मार्क प्राइस को दे देते हैं। एक पे तिरासी जा रहा है, दो पे कितना जाएगा, ये रेशियो से बता सकते थे। एक पे तिरासी जा रहा है तो दो पे कितना जाएगा, वन सिक्सटी सिक्स। और हंड्रेड परसेंट कॉस्ट प्राइस क्या होता है, ऑलवेज ही हंड्रेड परसेंट होता है। क्यों? सीपी क्या होता है, always equal to what, hundred percent. इसकी वैल्यू बताओ, हर जगह आठ आठ है, देखो कुछ नहीं करना है, बस आठ आठ चौंसठ का चार हो गया। ऐसा करो पी क्यू, ये चौंसठ हो गया ना, चौंसठ गुणे पी, ये क्यूब कर दो, क्योंकि देखो यहाँ क्यूब रूट है, इधर भी क्यूब रूट कर दोगे तो आठ आठ चौंसठ गुणे ये क्यूब, ये चौंसठ का क्यूब हो जाएगा, नहीं हो जाएगा आठ आठ चौंसठ, चौंसठ से चौंसठ कट गया, पी बाई क्यू की वैल्यू क्या हो गई, चौंसठ का स्क्वायर। छोड़ दो, वैल्यू देखते हैं, यहाँ दो डिजिट पे दशमलव, एक डिजिट पे, तीन डिजिट पे दशमलव था, इसका स्क्वायर किए, उधर क्या है तीन डिजिट और एक डिजिट, चार डिजिट पे दशमलव है, उस साइड भी स्क्वायर किए, तो इधर तो छः डिजिट हो गया, उधर बारह डिजिट हो गया, इसके पास तीन जीरो कम है ना, इसके बाद छः छः जी, छः जीरो कम है ना, तो इसको छः जीरो देना होता तो देते ना सिक्स, टेन की पावर सिक्स इसको दे देते, तो जब टेन की पावर सिक्स उधर जाता तो टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाता। कहीं कुछ गड़बड़ नहीं ना है, दो ये हो गया, तीन ये हो गया, तीन डिजिट पे क्यूब, जब इसका क्यूब करे होंगे आप तो ये तीन डिजिट पे दशमलव क्या होगा, क्योंकि ये तो क्यूब रूट में था ना, और यहाँ क्यूब करेंगे तो तीन और एक चार दिया बारह डिजिट पे हो जाएगा यहाँ, तो इसको आठ डिजिट देना पड़ेगा ना, टेन की पावर एट, तो उधर जाएगा तो टेन की पावर माइनस एट में हो जाएगा। अब टेन की पावर माइनस एट कहाँ कहाँ है बस चेक कर लो, एक इसमें है, एक इसमें है। इसको क्या लिख सकते हो, चौंसठ का स्क्वायर है ना, तो आठ की पावर चार, आठ आठ चौंसठ गुणे टेन की पावर माइनस एट, आंसर कौन सा ऑप्शन हो गया। पी बाई क्यू के वैल्यू बताना था ना, एक दो तीन एक चार, चार का क्यूब किए तो बारह हो गया, एक दो तीन, तीन है उधर बारह, नौ था ना यहाँ, नौ होगा। नेक्स्ट, एक व्यक्ति अपनी यात्रा का वन फोर्थ इतना किलोमीटर से, उसका फिर यात्रा का इतना भाग इतना किलोमीटर से, मान लो टोटल यात्रा चार था, चार का एक भाग इतने से किया, फिर चार का आधा कितने से किया, इतने से किया, बचा क्या एक, एक कितने से किया पच्चीस, ये पच्चीस से किया था, ये चालीस से किया था, ये पचास से किया था, टोटल कितना हो गया डिस्टेंस एवरेज स्पीड क्या होता है? Total distance upon total time. Total distance क्या हो गया? पच्चीस, चार दूना का आठ अस्सी और पचास, आठ पंच तेरह एक सौ तीस और बीस पचास, डेढ़ सौ पाँच, एक सौ पच्चीस हो गया ना। देखो ये पच्चीस हो गया, चार दूना का आठ अस्सी, आठ पंच तेरह एक सौ तीस और बीस पचास, पाँच पचपन बटे दो एक तीन एक चार। टोटल टाइम कितना लिया है? अच्छा टोटल टाइम बताना है ना, ये तो पार्ट है, तो one twenty five distance upon speed कर दोगे तो टाइम निकल जाएगा। तो फिर इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। Speed equal to distance upon time, time equal to distance upon speed. ठीक है, तो वन बाई ट्वेंटी फाइव इसका एलसीएम ले लो, कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा और है। इसको पाँच से काट दे क्या, डिनोमिनेटर से पाँच कॉमन ले ले रहा हूँ, ऊपर चला जाएगा। तो इसे पाँच कर लो, इसे आठ कर लो, इसे दस कर लो। एलसीएम क्या हो गया? चालीस, फोर्टी एट, पाँच दूना दस, दस चौका चालीस और चालीस ऊपर चला जाएगा तो पचपन, एक सौ पचपन गुणे पाँच गुणे चालीस बटा आठ चार बारह दस बाईस, दो बीस के यहाँ चालीस, ये तो कट ही नहीं रहा, one by eleven factor factor में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, वन बाई इलेवन फैक्टर में आ जाएगा। ऊपर क्या हो जाएगा? पचपन दूना एक सौ दस और दो से गुणा किए तो तीन सौ दस हो गया, पाँच से किए तो पाँच एक में पाँच, पाँच एक में पाँच ते पंद्रह, ये हो गया ना, ये चीज़ आ गई। अब एक सौ पचपन बटा ग्यारह लिख दो बस, कुछ नहीं करना। एक सौ पचपन में ग्यारह से करते तो ग्यारह कमी ग्यारह चार होता ना, तो ग्यारह तीन तैंतीस करते तो तेरह बार में ले आते हैं, क्यों? अब एक सौ तीस बार में ले जाओ तो क्या हुआ, ग्यारह कमी ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस, तीन एक ग्यारह के तीन, ग्यारह में ग्यारह तीन चौदह, वन फोर्टी थ्री हो रहा है ना, तो ये जीरो चला जाएगा, वन फाइव फाइव जीरो में से माइनस कर दोगे तो बीस एक, एक सौ बीस अगेन हो गया बटा ग्यारह, ग्यारह नौ निन्यानवे, वन थर्टी नाइन, नौ सात और ग्यारह हो गया ना, एक इक्कीस हो गया बटा ग्यारह, एक बार और चला जाता वन फोर्टी, ऑप्शन में होगा नहीं आई थिंक, कुछ तो गड़बड़ है कहीं। देखो अब यहाँ मिस्टेक क्या हो गई थी, यहाँ डिस्टेंस नहीं लिखा गया था ना, ये मल्टीप्लाई कर दिया गया था इस डिस्टेंस में स्पीड से, यहाँ डिस्टेंस लिखना था ना, टोटल डिस्टेंस, तब आंसर आ जाएगा, चेक कर लेना। चालीस व्यक्तियों का औसत भार बावन है ना, और एक शिक्षक को शामिल कर लेते हो तो औसत भार पॉइंट फाइव से इंक्रीज कर जाता है। इसको किलो में चेंज करोगे तो क्या हो जाएगा, एक हज़ार से डिवाइड करोगे तो एक हज़ार से डिवाइड करोगे तो पॉइंट फाइव हो जाएगा ना, सौ तो ख़त्म हो जाएगा। अब चालीस व्यक्ति थे और शिक्षक था, टोटल व्यक्ति कितने हो गए? इकतालीस। ऐसे ही तो हम लोग करते हैं, deviation deviation upon total number कर देते हैं हम लोग, तो बता देते हैं कि कितने का एवरेज चेंज हुआ है, यही बताते हैं ना हम लोग। तो अब ये डेविएशन तो पता नहीं है आपको क्या डेविएशन है, एवरेज माना है आपने फोर्टी, लोग कितने हो गए थे अभी फोर्टी वन। अगर तो क्या पूछ रहा है, शिक्षक का भार पूछ रहा है ना, तो कितने का डेविएशन है, पाँच एक में पाँच, पाँच चौका बीस, एक डिजिट पे दशमलव बीस दशमलव पाँच का डिफरेंस आया ना। फोर्टी विद्यालयों में लोग थे, एक ये था, एवरेज कितना था, फिफ्टी टू था, पहले एवरेज क्या था, फिफ्टी टू था, इसमें ऐड कर दो, बीस का डिवीजन आया, बीस दशमलव पाँच का बहत्तर हो गया आंसर। यही ना बताते हो आप, ऐसे बताते हो। देखो मान लेते हो कि माना कि एज्यूम्ड मीन, एज्यूम्ड मीन ये है, उसके बाद आप बताते हो डेविएशन, कितने का डेविएशन आ रहा है, ये कैसे बताते हो आप, कहते हो पहले डेविएशन बताइए एज्यूम्ड मीन से और डिवाइडेड बाई टोटल नंबर बताइए। तो ये टोटल हमने इसको हटाया, हमने कहा डायरेक्ट आप टोटल डेविएशन बताओ, टोटल नंबर पता है आपको फोर्टी वन अभी हो गए, और कितने का डेविएशन आ रहा है एवरेज में, इधर एवरेज में डेविएशन होता है ना पॉइंट फाइव का आता है, एवरेज में डेविएशन कितने का आ रहा है पॉइंट फाइव का। तो बस ये डेविएशन मल्टीप्लाई करना है और इसमें बावन में ऐड कर देना। ए बी से कहता है कि तुम मुझे अपने दस संतरे दे दो तो मेरे पास तुम्हारे पास बचे संतरों के दोगुने संतरे, ये सब छोड़ दो, ऑप्शन से बताओ। ए के पास मान लो जैसे पैंसठ संतरा है, ए के पास पहला ऑप्शन पैंसठ संतरा है, तो कह रहा है बी से ए है ये बी है, पहला केस दूसरा केस फटाफट ले लो। कह रहा है कि ए तुम ए बी से कह रहा है ना कि तुम मुझे दस संतरे दे दो तो मेरे पास ए के पास अभी पैंसठ है तो पचहत्तर हो जाना चाहिए, तो मेरे पास तुम्हारे बचे पास बचे संतरे से दोगुना संतरे हो जाएगा, पचहत्तर का दोगुना होगा, ये गलत, ये भी गलत, पाँच वाले का तो दोगुना होगा ही नहीं ना, पैंसठ का भी दोगुना नहीं हो पाएगा। अब पचास ले लो, पचास कह रहा है तो कह रहा है कि अगर दस दे दोगे तो तुम्हारे बचे संतरे से दोगुना हो जाएगा, तो इसके पास तीस होगा, तो अस्सी साठ हो गया यहाँ, और यहाँ कह रहा है ती, तीस है, नहीं समझ रहे हो, दस ले लिया इसे तो कहा है कि पहले मेरे पास पचास है, ठीक, तुम दस दे दोगे तो मेरे पास साठ हो जाएगा, तो मेरे पास जो संतरे होंगे तुम्हारे पास बचे संतरे से दोगुने संतरे हो जाएंगे, तो तुम्हारे पास आधा होगा, तीस होगा। बी उत्तर देते हैं यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, अब ये इसको दस संतरे दे दे, इसके पास तीस है, दस दे दे चालीस, तो मेरे पास तुम्हारे बचे संतरे, इसके पास चालीस है ना, अब इसके बाद दस दे दिए तो चालीस बच नहीं पचासी बच गया ना, बचे संतरे के बराबर हो जाएगा। ये बराबर है, गलत, डी चेक कर लो, ऑप्शन तो डी हो गया, डी चेक कर लो। पहले केस में साठ सत्तर दे रहे हैं ना, सत्तर है और एक <coughs> अस्सी हो गया, तो इसका आधा यहाँ चालीस हो गया। अगर ये दस संतरा दे देता तो इसके पास सत्तर हो जाता और इसके पास भी क्या हो जाता, सत्तर, बराबर हो जाता ना, वही कह रहा, तो ये ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट, एक बच्चा कह रहा है कि मुझे क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, रुको उसको भी बता देते हैं। देखो माना ए के पास, किसी ए के पास मानो सत्तर संतरे हैं। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि अगर तुम मुझे दस संतरे दे दो, बी क्या करे, ए बी से कहता है कि तुम मुझे दस संतरे दे दो, तो ए के पास साठ हो गया, तो बी के पास कितना हो गया, कह रहा है ना कि अगर तुम मुझे दस संतरे दे दो, ए बी से कहता है ना, ए बी से कहता है यदि तुम मुझे दस संतरे दे दो, तो ए के पास कितना था, सत्तर था, तो दस ले लिया, दस संतरे दे दो तो मेरे पास तुम्हारे बचे संतरे से दोगुना हो जाएगा, तो इसके पास चालीस था तो इसके पास अस्सी हो गया, ये बचा हुआ संतरा है, तो इसके पास कितना था पहले संतरा, पचास था ना, ये निकालना पड़ेगा। ये पहले स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट फर्स्ट से आप ये बता दिए कि बी के पास ओरिजिनली कितना संतरा था। आपने माना कि माना ए के पास सत्तर संतरे हैं, क्वेश्चन समझो यहाँ से, माना कि ए के पास सत्तर संतरे हैं, ऑप्शन से मैंने माना कि माना ए के पास सत्तर संतरे हैं, कह रहा है कि ए बी से कह रहा है कि आप मुझे दस दे दो तो मेरे पास जो संतरा होगा ना वो आपके संतरे का दोगुना हो जाएगा, बचे संतरे का। तो आपके पास अगर चालीस बचा हुआ है तो इसका दोगुना हो जाएगा मेरे पास। ए का मैंने मान लिया है, ये ए का है, तो ए के पास, बी के पास कितने संतरे थे, बी के पास ओरिजिनल कितने संतरे थे, इनिशियली लिख लो, इनिशियली बी के पास कितने संतरे थे, पचास थे ना, पचास थे। अब क्या कह रहा है, कह रहा है दूसरे स्टेटमेंट में कि अगर बी कह रहा है कि तुम मुझे दस दे दो तो तुम्हारे पास बचे संतरे का संख्या के बराबर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पचास है नहीं, अगर इसके पास कितना था, सत्तर था ओरिजिनली, और ये दस दे देगा तो ये साठ हो जाएगा, इसको दे देगा तो ये भी साठ हो जाएगा, दोनों बराबर हो गए ना, तो वही चीज़ बोल रहा है। नेक्स्ट, दो वर्ष पहले शहर की जनसंख्या इतनी थी, यदि पिछले वर्ष इतना परसेंट इतना परसेंट की वृद्धि हुई है तो वर्तमान जनसंख्या क्या है, चार परसेंट पाँच परसेंट का ये ले लो, वन पॉइंट फोर का होल स्क्वायर होता है, रुको एक सौ चार गुणे एक सौ पाँच ऐसे होता है ना, One seven double triple zero. ऐसा ही करते हो ना, सौ से एक सौ चार और सौ से एक सौ पाँच। अब जनसंख्या कितनी होगी? पहले थी दो वर्ष पहले, अब दो वर्ष बाद क्या होगी वर्तमान? ये क्या मल्टीपल है? यूनिट डिजिट से करते हैं, यूनिट डिजिट तो सबका सेम है। अच्छा देखो यहाँ एक दो जीरो, यहाँ दो जीरो, चार जीरो है ना, तो ये तो ख़त्म हो जाएगा। एक दशमलव एक डिनोमिनेटर में दशमलव बचा रहेगा, दस बचा रहेगा, वो भी यहाँ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अब बताओ एक चीज़, ये पाँच का मल्टीपल है, ये भी पाँच का मल्टीपल है, इनफैक्ट ये पच्चीस का मल्टीपल है, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर हो गया ना। एक तो ये पच्चीस का मल्टीपल ऑप्शन होना चाहिए ना, सारे ऑप्शन है। एक सौ पच्चीस का मल्टीपल भी होना चाहिए, सारे ऑप्शन, सारे ऑप्शन एक सौ पचहत्तर का भी मल्टीपल होना चाहिए, पंद्रह का भी मल्टीपल हो जाएगा यहाँ से। देखो पाँच एक छः, यहाँ से तीन का मल्टीपल भी निकल रहा है, तीन का मल्टीपल। हम एक और चीज़ बता रहे हैं, देखो ये तीन है, ये भी तीन देगा, सात एक आठ पाँच तेरह नहीं, तीन चार एक पाँच छः ये नहीं देगा, पच्चीस ये नहीं देगा तीन का मल्टीपल, यही बस देगा तीन का मल्टीपल, पाँच एक छः तीन का दे देगा। तीन का चेक करो कौन है, दो नौ है, आठ एक नौ है, ये नहीं है, गलत, नौ है, दो एक तीन ये भी नहीं है, गलत, एक एक दो एक तीन ये है, तीन नौ है, तीन है, दो एक तीन ये भी है, दोनों है, सी और डी दोनों है। अब देखते कौन है, सी भी है और डी भी है, तीन का मल्टीपल है। अब पच्चीस का देखो, एक सौ पच्चीस का देखो, तो एक सौ पच्चीस से ये कटेगा, एक सौ पच्चीस है तो लास्ट थ्री डिजिट कटना चाहिए ना, पाँच का क्यूब हो गया ना एक सौ पच्चीस, तो लास्ट थ्री डिजिट कटे, क्यों? यूनिट डिजिट पे पाँच, पच्चीस से दो डिजिट, एक सौ पच्चीस से तीन डिजिट, ये कट रहा है, एक सौ पच्चीस से नहीं, सिर्फ ये कट रहा है, तो ये हो गया आंसर। ये हो गया कि मैंने बेसिक बताया आपको ऐसे करना। अब देखो ये किसका एक टेबल में देखो, ये तेरह के टेबल में आता है ना, और ये पंद्रह सात एक सौ पाँच, पंद्रह और सात के टेबल में आता है। इसको वैसे फैक्टराइज कर दोगे ना तो तेरह आठ एक सौ चार, ये तेरह गुणे आठ आ जाएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए, आठ का, सात का, पंद्रह का, तीन का मल्टीपल। तीन के मल्टीपल से मैंने यहाँ से तीन के मल्टीपल से चेक कर लिया, दो ऑप्शन नहीं है। आठ का मल्टीपल बताओगे तो आठ का मल्टीपल लास्ट थ्री डिजिट कटना चाहिए ना, लास्ट थ्री डिजिट कटना चाहिए। ये कट रहा है नहीं, कैसे कट रहा है, आठ से नहीं कट रहा है ना, लेकिन ये तो कट रहा है। अब एक और चीज़ देखो, तेरह का मल्टीपल चेक कर लो, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह आठ एक सौ तेरह कट, तेरह का में तेरह, छः उन्नीस हो गया ना, तेरह पचे तेरह चौका बावन, कितना हो गया? ग्यारह, तेरह बटा एक सौ चार, ये नहीं कट रहा, ये कट रहा। देखो तेरह के में तेरह छः, तेरह पाँच तेरह चौका बावन और तेरह सत्ते इक्यानवे, ये कट जाएगा तेरह से। तो तेरह से चेक कर लेना, आठ से ना करना, क्योंकि देखो डिनोमिनेटर में भी है ना ये दस, तो ये चला जाए, इसको ले लेगा तो यहाँ चार बचा देगा, आठ नहीं लेगा, ये चार बच जाएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है ये वाला क्वेश्चन, सी फॉर कुर्सी और टी फॉर टेबल मान लो, तो चार कुर्सी और तीन टेबलों का कीमत पूछा क्या है फाइनली, कुर्सी की, तो टेबल को इक्वेट कर देना है, ठीक है। कुर्सी पूछा है तो टेबल को इक्वेट कर दीजिएगा। तो तीन है, यहाँ पाँच कुर्सी की कीमत और दो टेबलों की कीमत ये दे दिया है, इसको इक्वेट करना है, यहाँ दो से कर दो, यहाँ तीन से कर दो, इक्वेट हो जाएगा दो से। अब भूल जाओ इसको, भूल जाओ, बस ये ध्यान रखो कि क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। अगर इश्यू आसान है, यहाँ तीन है यहाँ दो है, तो इसका कोई फैक्टर है नहीं, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो दो चार दूना आठ, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में साठ गया सात। और वही चीज़ यहाँ देखो, यहाँ क्या किए हो, क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ ना, यहाँ तीन से मल्टीप्लाई हुआ है, ऐसे लिख लो, ऐसे ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे थ्री टू में है ना, तो ऊपर क्या करना है, टू से करना है, तो यहाँ तो दो लिखो और यहाँ तीन लिखो। कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे। कुर्सी टेबल बताओगे, चार कुर्सी तीन टेबल, पाँच कुर्सी दो टेबल, और जो भी कीमत होगी, मान लो कुछ भी कीमत है, यहाँ एक्स है यहाँ वाई है, तो यहाँ दो से करना है और यहाँ किससे करना है, तीन से करना है, ऐसे ब्रैकेट डाल देना, ठीक है, ऐसे ब्रैकेट डाल देना, यहाँ दो से करना है और यहाँ तीन से करना है, ऐसे याद रहेगा तुमको। तो तीन चार दूना का आठ हो गया, पाँच तीन पंद्रह हो गया, वैसे उधर भी करोगे टू एक्स हो गया, अब थ्री वाई हो गया, डिफरेंस यहाँ क्या हो गया, two x three y minus two x, और यहाँ डिफरेंस कितना हो गया, सात का हो गया, इसको इक्वेट कर दोगे आंसर आ जाएगा, यही चीज़ है। तो यहाँ चार दो से किए ना, दो से करना, दो से किए इक्कीस दूना बयालीस हो गया, और यहाँ क्या हो गया, तीन से किए तो सत्रह तीन इक्यावन, इक्यावन सौ, और प्लस तीन पाँच पंद्रह डेढ़ सौ अलग हो जाएगा। तीन से कैसे करते हैं, तीन पाँच पंद्रह डेढ़ सौ हो गया ना, और सत्रह तीन इक्यावन सौ, ग्यारह में दो गया नौ सौ, ये हो गया नौ सौ पचास हो गया, सात की कीमत नौ सौ पचास है, तो एक की कीमत क्या है, सात एक सात दो सत्रह के इक्कीस, कुछ कहीं गड़बड़ तो नहीं हो रहा है ना, चार दूना काट पाँच तीन पंद्रह, सात की वैल्यू एक हज़ार पचास हो जाएगी। यहाँ बयालीस सौ आ गया ना, इक्कीस दूना बयालीस, सत्रह तीन इक्यावन, तीन पाँच पंद्रह डेढ़ सौ, डेढ़ सौ ये भी था ना, तो ग्यारह में से नौ दो गया नौ हो गया, और नौ एक दस, कुछ फिर गड़बड़ कर रहा हूँ। नाइन हंड्रेड ये हो गया ना, नौ दो ग्यारह और ये डेढ़ सौ तो एक हज़ार पचास हो गया। इसको सात से करोगे तो क्या हो जाएगा, चौदह, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, तेरह सात इक्यानवे नहीं, पंद्रह ये हुआ, क्यों, सात एक में सात, तीन, सात पचे पैंतीस, पंद्रह सात एक सौ पाँच ना, पंद्रह सात एक सौ पाँच। चलो कंप्लीट हो गया, इतना ही छोटा सा सेशन था, नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे।